सो now Nifty और bank nifty, और देखिए कल है आरबीआई पॉलिसी, और यहाँ पर मुझे लगता है कल एक बहुत बड़ी रेंज जो है वो Nifty और bank nifty के अंदर होनी है। देखिए Nifty ने तो अपना काम पूरा कर दिया है, लेकिन bank nifty के अंदर अभी भी 200 पॉइंट का एक तेजी जो है ना वो 200 पॉइंट की बनती है। वो क्या यहाँ पर जो है ना वो चार्ट पर समझते हैं, लेकिन पहले हम देखेंगे आरबीआई मीटिंग का और ये स्ट्रेटजी की बात कर रहे हैं और कल क्या हो सकता है ये पूरा सिनेरियो आपके सामने रखने वाला हूँ। तो अभी तक जो है ना वो हमारा पूरा हुआ है। अब आप पूछें किधर की तरफ मुड़ेंगे, ये देखना ज़रूरी है कि कल मेक और ब्रेक डे होने वाला है और कल से अगर हम मुड़ गए अगर तो फिर वो ध्यान रखिएगा। अब हमारा जो आज के जो लेवल है ना वो लास्ट अपसाइड का था, कल से वो भयानक गिरावट जो है ना वो कहीं ना कहीं Nifty bank nifty के अंदर स्टार्ट हो जाएगी और हो सकता है हज़ार पॉइंट Nifty के अंदर वो सॉरी bank nifty के अंदर चले जाए। तो हमने देखा कि आज का मार्केट जो है ना हमारा वो बहुत तेज चला। देखिए आज bank nifty जो है ना वो यहाँ पर नहीं चला। वो क्यों नहीं चला? क्योंकि उसके अंदर एक अपसाइड जो लिमिट थी ना वो पूरी होने वाली है। बस Nifty के अंदर एक ह्यूज गैप था जो कि फिल होना ज़रूरी था, वो यहाँ पर होता हुआ दिखा और आज सिर्फ Nifty चला है, सिर्फ और सिर्फ Nifty. और जो है उसके अंदर एक गैप था जो अपनी बात हुई थी दो तीन दिन पहले से, और पाँच छः दिन के अंदर आपने देखा किस तरीके की तेजी बनी है Nifty के अंदर। वो गैप जो लास्ट गैप था ना वो फिल होने वाला है, तो अभी वो है आज फिल हो चुका है। आज Nifty ने अपना काम कर दिया, bank nifty का कल अपना काम कर सकती है वो देखना है। अभी इस वक्त डाउ और नस्दाक जो है ना, डाउ तो एक झूल रहा है, चालीस पचास पॉइंट में झूल रहा है, नेगेटिव भी आ गया था, लेकिन नस्दाक जो है वो डेढ़ परसेंट भी अभी गिर गया था और S and P five hundred वो गिरा हुआ है, स्मॉल कैप यूएस के अंदर डेढ़ परसेंट डाउन है। तो अभी गिरावट ज़्यादा है और डैक्स के अंदर भी कुछ सौ सवा सौ पॉइंट की गिरावट है। तो इस वक्त ग्लोबल मार्केट का ये हाल है और sgx nifty यहाँ पर जो है पचास इक्यावन पॉइंट डाउन दिखा रहा है। तो देखिए पॉसिबल ये है कि कल यहाँ पर आरबीआई के पास कुछ होगा नहीं ज़्यादा कुछ पॉजिटिव बोलने के लिए, क्योंकि अभी अगर हम देखें इंडिया का दिक्कत ये है कि हमारा मार्केट ना इंडिया के इन्फ्लेशन को नहीं देखता है। फूड का डेटा अगर आप उठाओगे ना, फूड इन्फ्लेशन डेटा, तो आपको पता चलेगा जगह जगह इतनी महंगाई बन चुकी है, लोगों की सैलरी कम होती जा रही है और यहाँ पर महंगाई बढ़ती जा रही है। तो कल आरबीआई जो है वो इंटरेस्ट रेट तो बढ़ाएगा, लेकिन कमेंट्री जो है ना वो ख़राब रह सकती है। ऊपर से मानसून के ऊपर जो है ना आगे थोड़ी सी चिंता बन सकती है, तो चिंताजनक स्थिति है अभी। क्रूड ऑयल भी बढ़ रहा है, क्रूड का प्रोडक्शन जो है ना वो कट करने के लिए कह दिया है क्योंकि वो भी एक टेंशन राइज हो रही है। तो ये सारी चीज़ों के चलते आरबीआई के पास कुछ पॉजिटिव क्लूज नहीं होंगे जो कि लगता है कि यहाँ पर जो है एक कल गहराव ला सकते हैं। तो यहाँ पर तैयार रहिएगा, पच्चीस बेसिस पॉइंट तो गए यहाँ पर आरबीआई के, बट यहाँ पर जो है आगे की स्थिति जो है वो कहीं ना कहीं चिंताजनक हो सकती है। ऐसा आरबीआई की तरफ से कहीं ना कहीं आ सकता है। अगर कुछ पॉजिटिव आया तो चीज़ें बदलती हुई नजर आएंगी, लेकिन कितना बदलेंगी यार, ये सबसे बड़ी बात है। आरबीआई की मीटिंग से पहले ही तेजी हो चुकी है, गैप फिल हो चुके हैं, सब कुछ हो चुका है, तो सारी चीज़ें जो है ना वो एक सिनेरियो बन के तैयार है। तो अभी देखिए हुआ क्या है एक्चुअल में, पाँच सौ सत्तावन पर बंद हुए हैं, पाँच सौ सत्तर का हाई है, हमारा टारगेट था पाँच सौ सत्तर, सत्रह पाँच सौ सत्तर अगर आएगा तो ये जो गैप है, ये जो गैप है वो फिल हो जाएगा। ये मार्च 10 मार्च के आसपास का जो गैप है वो फिल हो जाएगा। सेम टू सेम वही होता हुआ देखा, 17,570 से ही वो घूम गया Nifty और ऊपर नहीं बढ़ पाया लास्ट टाइम में, और आज वो पूरी की पूरी गिरावट पूरी कर दी है। मतलब जो एक गैप था वो पूरा हो चुका है। अब यहाँ पर अपसाइड आप कहें कहाँ पर अपसाइड है, मुझे लगता है अब अपसाइड नहीं है, ये लास्ट बुल का लेवल था और बस हो गया, इतना बहुत है यहाँ पर हो, हो गया। और एक रेजिस्टेंस अगर आप कहें तो कहाँ तक है, सत्रह हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ नब्बे तक, बस, इससे ज़्यादा नहीं। तो अभी ना ये अब जो एक ऊपर गैप छूटा था वो पूरा हो चुका है। दूसरा चार्ट अगर आप देखोगे, Nifty यहाँ से घूमा है, जहाँ पर क्लोजिंग हुई है, बिल्कुल जो एक ट्रेंड लाइन बनी हुई आ रही है, एक यहाँ पर टॉप बना, यहाँ पर टॉप बना, यहाँ पर टॉप बना, सो ये ना उसी सीधा सीधा उसी हिसाब से ही है और ये ट्रेंड लाइन से ही घूमा है। तो अगर पूरी यहाँ पर जो है ना गणित सही बैठ रही है, क्योंकि अब तक जो है गणित सही बैठी, जैसे ही 208 मैंने आपसे पहले ही कह दिया 208 निकलेगा तो आपको 570 देगा, वो 570 आपको देखने को तुरंत मिल गया, उसमें कोई देरी हुई नहीं। अगर इस वक्त गणित और ठीक बैठ रही है तो कल यहाँ पर बिग सेलिंग डे हो सकता है, ध्यान रखिए। लेकिन एक बात याद रखिएगा, अपने अंदर ये बैठाल कर मत बैठिएगा कि कल बिग सेलिंग डे है। इसके लिए मैं आपको मैं सीधे कह रहा हूँ, क्योंकि पहले से अगर किसी के माइंड में ये बात डाल दी जाती है कि कल बिग सेलिंग डे है या कल शॉर्ट कवरिंग आएगी, ये सारी चीज़ें अगर पहले से ही बात चलने लगती है तो एक माइंड सेटअप तैयार हो जाता है। वो क्या होता है फिर आपको काम करने नहीं देता। तो सब सुनो और यहाँ पर करना है और यहाँ पर स्टडी करनी है बस। तो क्यों हमें दिख रहा है कि यहाँ पर जो है अपसाइड खत्म हो चुकी है, वो एक ट्रेंड लाइन भी जवाब दे रही है, उसके बाद जो गैप था वो भी फिल हो गए। तो ये दो बातें जो हाँ भैया बस हो गया। तो यहाँ पर आरबीआई जब बोलेंगे उससे पहले क्या है, आपके सामने अगर एक गैप ह्यूज गैप डाउन दिखा, जैसे कि 150 पॉइंट का ह्यूज गैप डाउन दिखा आज यूएस के यहाँ पर जो है मार्केट की वजह से, अगर यहाँ से 125 पॉइंट का या 150 पॉइंट का गैप डाउन दिखा, जो कि हमने दो दिन से गिरावट नहीं देखी है, ध्यान रखिएगा, डेक्स के अंदर एक गिरावट हुई, आज एशियन मार्केट भी गिरावट थे, लेकिन हम आउट परफॉर्म करके और यहाँ पर गैप फिल कर दिया मार्केट बंद होते होते। लेकिन कल अगर यहाँ पर जो है शुरुआती गिरावट से होती है तो ध्यान रखिएगा एक रिकवरी आएगी आरबीआई मीटिंग शुरू होने से पहले, एक रिकवरी आएगी। अगर ये 125 पॉइंट, 130 पॉइंट, 140 पॉइंट नीचे खुलता है, वो रिकवरी आएगी, तेज रिकवरी होगी मार्केट के अंदर। लेकिन जैसे ही आरबीआई की मीटिंग स्टार्ट होगी उसी वक्त आपको समझ जाना है, उसके पाँच मिनट पहले प्रीमियम डिके होने लगेंगे अपने आप ही। हर आरबीआई मीटिंग में ऐसा देखा गया है, ठीक है। तो अचानक से प्रीमियम डिके होने लगते पाँच दस मिनट पहले ही, तो ध्यान रखिए सुबह सुबह प्रीमियम बहुत हाई होंगे, बट जैसे ही यहाँ पर आरबीआई मीटिंग की शुरुआत से पहले पाँच दस मिनट पहले ही प्रीमियम डिके होने लगेंगे, तो आपको तैयार रहना होगा इसके लिए भी। तो अगर डाउन मिलता है डेढ़ सौ पॉइंट और रिकवर हो जाता है पूरा, और कोई कॉल कर लेकर पैसा बना लेता है, तो ये ये ज़्यादा अच्छा होगा कि आप निकल जाएं, क्योंकि अगर गैप डाउन हुआ तो एक गैप छूट जाएगा ऊपर, वो गैप फिल हो जाएगा, उसके बाद ट्रेंड ऊपर का ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा। अगर आएगा तो यहाँ पर ये समझिएगा कि सत्रह हज़ार छः सौ तीस, सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार छः सौ बीस के ऊपर अगर निकलेगा Nifty तो ही यहाँ पर ट्रेंड जो है वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ बदलेगा। अदरवाइज़ ये जब लेवल नहीं निकलेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एक स्टॉप लॉस लेनी पड़ेगा, तो वो 630 620 के लेवल है। सबसे बढ़िया यही है कि इन लेवल को वॉच करें, अगर ये निकलते हैं तो हट जाओ पुट के रास्ते से, अगर नहीं निकलते हैं तो पुट में सबसे बढ़िया है, और पुट का यहाँ पर बन भी रहा है सिनेरियो। तो ये तो रही पूरी बात। अब यहाँ पर ध्यान रखिए, अगर आरबीआई की मीटिंग के दौरान Nifty और ऊपर आ जाता है, 50-60 पॉइंट अगर प्लस में आ जाता है, तो ये ह्यूज ह्यूज कहीं ना कहीं जो पुट बायर्स हैं उनके लिए अपॉर्चुनिटी बनेगी। बस तो ये रहा सिनेरियो Nifty का। और उसके बाद वापस जब आरबीआई मीटिंग में इंटरेस्ट रेट अनाउंस हो जाएंगे, बाकी वगैरह वगैरह बातें हो जाएंगी, तो फिर मार्केट जो है ना वो तेज ह्यूज अपसाइड दिखाए या फिर ह्यूज डाउन साइड दिखाए, तो दोनों के लिए तैयार रहिएगा, जो भी होगा तेज होगा। bank nifty में जरा देखिए, bank nifty में अभी लेवल इंटेक्ट है, तो अभी यहाँ पर जो है क्या है, इकतालीस हज़ार दो सौ Nifty बैंक के हिसाब से ये यहाँ पर ट्रेंड लाइन को टच करेगा, इसके साथ साथ ट्रेंड लाइन को भी टच करेगा, इसके साथ साथ ये गैप भी फिल हो जाएगा इकतालीस हज़ार दो सौ जाने से। तो बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ 200 पॉइंट ही यहाँ पर जो है ना, पॉइंट फिफ्टी पॉइंट फिफ्टी या पॉइंट फोर्टी परसेंट ही यहाँ पर जो है अपसाइड चाहिए वो गैप फिल करने के लिए। और जैसे ही वो गैप फिल होगा उसके बाद कोई भी अपर रेंज में कोई गैप नहीं है, नीचे गैप छूटा है यहाँ पर ऑलमोस्ट है thirty nine thousand nine hundred thirteen. और उसके बाद जो गिरावट होगी वो आपको देखना है, अगर गिरावट होती है तो आपको गिरावट की ओर मुड़ जाना है, अगर तेज़ी होती है तो वो ट्रेंड लाइन को ब्रीच करके निकलेगी, वो थोड़ा सा अपसाइड इम्पॉसिबल दिखता है, लेकिन डाउन साइड यहाँ पर जो है ना ज़्यादा दिखता है। तो मैं थोड़ा सा डाउन साइड की तरफ इसलिए देख रहा हूँ क्योंकि वो सारे लेवल्स जो सारे इंडिकेटर्स हैं वो कह रहे हैं कि भाई तेज़ी हो चुकी है, पाँच दिन से तेज़ी भी हो रही है, और पॉसिबल ये है कि छठे दिन आपकी तेज़ी नहीं होगी। अगर होती है तो छोटा सा स्टॉप लॉस लीजिए, पुट वाले छोटा सा स्टॉप लॉस रखिए। अगर Nifty अगर तोड़ता है छः सौ तीस, सत्रह हज़ार छः सौ तीस, सत्रह हज़ार छः सौ बीस, आपको हट जाना है। bank nifty में भी वही इकतालीस हज़ार तीन सौ अगर निकलता है तो हट जाना है, अदरवाइज़ यहाँ पर पुट वाले जीत सकते हैं कल के दिन। अदरवाइज़ यहाँ पर जो है ना ये सौ पॉइंट अगर निकल गया और तेज़ी यहाँ पर बन गई और आरबीआई ने कुछ अच्छा बोल दिया तो सब उल्टा पड़ जाएगा, लेकिन वो पता नहीं, वो इस वक्त वो दिख नहीं रहा है सिनेरियो। तो देखिए अपॉर्चुनिटी खोजने की कोशिश करिए। ये रहा, ये सारे लेवल्स रहे, ये मैंने आपको बता दिया। थोड़ा सा इंडिकेटर कह रहे हैं कि पुट की तरफ, लेकिन वो कब, वो थोड़ा सा आपको देखना होगा, स्ट्रेटेजी बनना पड़ेगा, ठीक है ना।
बाकी अगर निकलता है तो फिर यहाँ पर जो है ना कहना कि तेजी बनेगी, लेकिन कितना तेजी बनेगी यही बात है, पाँच दिन से चल रहा है लगातार। सो देखिए अपने हिसाब से अपॉर्चुनिटी, अगर आपको मार्केट हाई पर मिलता है आरबीआई से पहले तो यहाँ पर जो है ना पुट वाले की जगह बन सकती है कहीं ना कहीं। तो बहुत सोच समझ के, मतलब ये तो मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, आप थोड़ी सी स्टडी करके बैठिए। कल वॉलेटिलिटी बहुत हाई होगी, थोड़ा संभल के काम करिएगा। स्टॉप लॉसेस जरूर मेंटेन रखिए, चाहे कॉल वाला हो चाहे पुट वाला हो, किसी को नहीं पता किधर घूम जाएगा अचानक से, ठीक है। तो क्या बोलेंगे ये भी नहीं पता है, तो ये सारी बातें हैं। बाकी सिनेरियो यही बन रहा है कि डाउन साइड का पॉसिबल है एक अपसाइड के बाद, एक रिकवरी के बाद। तो भैया आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अब दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।